हालो एपरिवान, वेलकम तुकोग इजी वेच साक्षी, पीजा बच्चों को बहुत पसंद है, और बच्चों को वी क्यों हम सभी को पीजा बहुत पसंद है, तो आजे आज मैं अपने कीछिन में बनाओंगी ब्रेट पीजा इसको बहुत ही आसानी और जली से बनाए जा सकत एक बड़ा चमुच अमुल बटर, साथ ही साथ एक कटीवी शिमला मिर्च, दो चम्मच स्वीट कॉन्स, एक कटीवी प्यास, दो ब्रेट की स्लाइस, पीजा सॉस, और लास्ट इंक्रिडियेंट है ग्रेडिट मॉजरिला चीज, सबसे महले वेजिस को फ्राइ कर लेते हैं, उसके लिए पैन में डालेंगे बटर, यह जो बटर मैंने यूज किया है, यह गार्लिक बटर है, थोड़ा सा फ्लेवर देगा इसको, अगर आपके पास यह अफ्लेवर नहीं है, तो आप नॉमल बटर भी यूज कर सकते हैं, बटर में बेंट हो गया है, अब इसके अंदर सबसे पहले में डालूँगी प्यास, और प्यास को लगबग 30 सेकिंद्स के लिए इसके साथ फ्राइ कर लेंगे, बस इतना ही फ्राइ करना है, हमको इसको, अब इसमें में डालूँगी कैसिकंप, साथ ही साथ, प्रकॉंस, और अब इक तीनो वेजीज को लगबग 2 मिनट अब इसको फ्राइ करेंगे, दो मिनट मैंने सारी वेजीज को फ्राइ कर लिया है, अब इसके अंदर मैं डालूँगी और इगानो, साथे साथ चिली फ्लेक्स, थोड़ असा चाट मसाला, और ब्लैक पेपर पाउट, और मिक्स कर देंगे सारी चीजों को अच्छे से, लास में इसमें एड करेंगे, थोड़ा सा सॉल्ट, वाट सॉल्ट मैंने यूज किया है, और अब इसको फ्र 빠टा हो चुशिज़ेkell जिब्सत को फ्रेटी हो रही है, तब टक ब्रेट सेके तैयार कर लेतेंगे, यह पान में आनने दाला बटर, थोड़ा सा मेंट में देते हाँ, बड़ा मेल्ट हो गया है अब इस पे ब्रेट के स्लाइसिस रखेंगे और सिल्प पे ही इसको पकाईगे जब तक नीचे से ये गोल्डन ब्राउना हो जाए अब इसको चेक कर लेते हैं इसको प्लेट में निकालके रख लिया है अब जिस साइट से हमने इसको सेका था उसी साइट से हम इस पे टॉपिंग करेंगे सबसे पहले मैं लगाऊंगी इस पे पीजा सॉस जोड़ों स्लाइसेस पे मैंने लगा दिया पीजा सॉस अब थोड़ी सी इस में टॉमाटो कैचप लगा देते हैं ये ऑप्शनल है अब चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं दोनों पीसिस में मैंने लगा दी अब इस पे प्लेस करेंगे वेजीस मैंने दूरोट स्लाइसेज पर रख दी है आप इसके अंदर मैं डालूँगी थोड़ा सा छाट मसाला आप चाहे तो आप कोई भी इसमें वेजिस यूज़ कर सकते हैं मुश्रून भी कर सकते हैं पनीर भी कर सकते हैं पनीर के आपको छोटे-छोटे क्यूप्स काटने हूंगे और उसके बाद उसको इसमें प्लेस कर दें अब इसमें दालूँगी मैं ब्लेक पेपर पाउडर और एग्यानो और लास्ट में चिली फ्लेक्स अब हम इसको दोबारा से प्लेस करेंगे तबे पे जिस साइट से ये सिखा नहीं था और लास्ट में मैं इसमें उपर से आड़ करूँगी ग्रेटेट मॉजरिला चीज दोनों स्लाइस इस पे मैंने इस पे चीज भी प्लेस कर दिया है अब इसको कवर कर देंगे और अब ये नीचे से भी फ्राई होगा और ऊपर से जो हमारा मॉद्रिला चीज है वो भी मैंट हो जाएगा लगपक दो मिनट तक से इम्पेरियम इसको इस तरीके से ही रखेंगे दो मिनट हो गया है व और ब्रेट पीजा तैयार है विसको और प्लेट में निकाल लेते हैं लास्ट में दालेंगे थोड़ी से और गयानो तो इस पे और साथी साथ चिलिंपेस अगर आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइप शेयर करना ना बूले साथी साथ मेरी और रेसिपी देखने के लिए मेरे चानल कुक इसे वे साथी को यूटुब पे सब्सक्राइब करे और फेस्बूक, ट्विटर और इस्टाग्राम पे भी फॉलो करना ना बूले अफ्रीक कमेंस, फीडबक, सचेशन और स्बस्टाइब करेश प्रिए मिलसार यूटूची तिल दें अवी देखने मेरे चूटूची है